अधित्यसिन कह रहे हैं, content को deliver करने का सही तरीका क्या है, क्या इसके लिए language skill पर काम करना होगा, यदि कोई course है language develop कराने का, तो please suggest कीजे, content deliver करने का सही तरीका क्या है, कितना generic सवाल है, content deliver करने का सही तरीका क्या है, किस तरह का content है, उस पर काफी चीज़े डिपेंड करती है, अधित्य जी अगर आप हैं तो एक मिनिट बात करके आपका problem हम solve कर सकते हैं, unmute करेंगे सर, सर, मेरा थोड़ा बोलने में मुझे दिक्कत होती है, और जैसे आप content deliver करते हैं, बैसे मैं भी करना चाहरा हूं, बट मैं बीच बीच में अटक भी जाता हूं, और हो सकता है, उसके वज़े से पुड़ाबरी एक बार पर इलासे हो गया है, उसके अलावा मेरे साथ content इत्ता knowledge वेल आपको हैता है, इस वज़े सी चीज़े में रुप जाता हूं, और मैं सूच रहा था, आपकी तरही से सिंपल से दिने-दिने से बता पाऊं, मनला content सही से डिलेवर नहीं कर पारता हूं, तो इसके लिए मैं जानना चारा था, कोई language scale या personality development के लिए कोई course हो, तो सर्व सजेश्ट करते हैं, यह सर, कहा है, कैमेरा कहा है, उंगली दिखाओ कैमेरा पर, उंगली वही रखो, उंग बस वहीं उंगली रखो, अब यहीं पर, उंगली रखो सामने, ऐसे लगाओ, दिखाओ उंगली, बस, बस, अब यहीं देखते रहोगे, ना right देखोगे ना left, अब वापिस सवाल पूछो अपना, पूछो, सवाल क्या था? मतलब content तरीके से डिलेवर कैसे करना है के लिए कोई course हो या language skill के लिए कोई सही पूछ रहे हैं, सही पूछ रहे हैं, सही पूछ रहे हैं, सही पूछ रहे हैं, पूछे, go on, go on, सही पूछ रहे हैं, यहीं कोई language skill या development के लिए कोई course यहीं, वह तो मुझे सजेश्ट करते हैं, परस्नालेटी डिवलेमेंट के लिए अधित्य बहुत सारे courses हैं, लेकिन आप छोटी-छोटी अगर practices करना शुरू करेंगे, तो आप अपने उपर बहुत अच्छा काम पाओगे, personality development का course एका दो दिन महीने, दो महीने, चार महीने का होगा, वो सिर्फ बताएंगे और चले जाएंगे, कि यह करना है, लेकिन करना हमी को पढ़ता है, आपने जब बोलना शुरू किया था, पहला जो अपने दो मिनिट बोला, और अभी जो आपने दो मिनिट बोला, वो, I think, जमीनासमान का फरक रखता है, आपने जब शुरू किया था, तब आप इतने distracted थे अपने thoughts में, और अभी जो आपने focus के साथ बोला है, वो इतना amazing है, कि आपके content की जो level है, वो पहले 10 पर थी, तो अभी 60 पर आ गई, यह सिर्फ practice से होगा, सिर्फ practice से, मैं जब meeting लेता हूँ, तो दो-तीन बार मुझ से बोलता हूँ, सर उसके बार लेता हूँ, तो काफी अच्छे से बोल पाता हूँ, और यह चीज जो है, मान और mindset का ही, mindset और practice का ही जरूरत, यह जो आपको लगता है, कि आप अच्छे से बोल नहीं पा रहे हो, content डिलिवर नहीं कर पा रहे हो, या आपको जो बिमारी हुई थी, उस वज़ह से आपको कोई दिक्कत आ रही है, तो यह निकाल दीजे, हमें, हमे अगर आप मुझे नहीं बताते, तो मुझे पता भी नहीं चलता कि आपको कोई प्रॉबलम है, तो यह बात दिमाग से पहले तो निकाल देंगे कि आपको कोई प्रॉबलम है, कोई प्रॉबलम है नहीं आपको, आप बहुत अच्छा बात कर रहे हैं, सिर्फ थोड़ी से practice क करोगे हर रोज 5-10 मिनिट 15 मिनिट वीडियो में कैमेरा में देखकर बात करना शुरू करो स्टोमेटिक लिए अपको आदत हो जाएगी सर ठीक है अधित्या अपना कॉंटेंट बनाओ और कॉंटेंट शेरिंग के ग्रूप में हर रोज डाला करो कोई देख न देख वो उनका प्रॉब्लम अपना काम है रोज बना के डालते रहो अलग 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 बनाकर डालते रहो आपकी प्रैक्टिस होनी ज़रूरी है इतना प्रैक्टिस करेंगे करेंगे पॉजिटिवली मैं मेरा सिखाने का तरीका शायद थोड़ा अलग है लेकिन इफेक्टिव है द्यान रखना चार मिठी बाते बोलकर छोड़ दूंगा तो कोई रिजल नहीं यस परफेक्ट बढ़िया थैंक यू सो मच इस पॉइंट पर साइन आउफ करता हूँ आज के लिए मैं हूँ संदीब बंसाली डिजिटल आजारी का रचियेता मैं निकल पड़ा हूँ एक मिशन पर हेल्प करना चाहता हूँ कम से कम 10 लाख लोगों को कि वो मुझसे डिज लिटल मार्केटिंग सीखें इसे अपनी जिन्दगी में इंप्लिमेंट करें और इस नॉलिज की मदद से अपनी जिन्दगी में अच्छे पैसे कमाएं तब तक के लिए इजाज़त दीजे हैव लवली डे गूट नाइट जेहन